तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं सोयाबीन कढ़ी और ये जो सोयाबीन की बड़ी आती है उसी की कढ़ी हमें बनानी है। कढ़ी बहुत ही लाजवाब होती है, एक बार इस कढ़ी की Recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आने वाली है Recipe. तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ soyabean की चटपटी कढ़ी। और ये कढ़ी की Recipe आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए बना लेते हैं soyabean की कढ़ी। तो सबसे पहले ये जो soyabean है ना, जो पैकेट में इस तरह के आते हैं, थोड़े बड़े साइज़ के या थोड़े छोटे साइज़ के भी चंक्स आते हैं इसके, तो मैंने बड़े वाले लिए हैं, आपके पास जो हो उसे ले सकते हैं। इस तरीके से डाल देंगे एक बाउल में। उसके बाद डालेंगे हम गर्म पानी। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म पानी है, उसे हमने डाल दिया है और इसे डाल के 10 मिनट के लिए एक साइड में रख दिया है। तब तक हम कढ़ी का बैटर तैयार कर लेते हैं। तो हाफ कप मैंने लिया है बेसन और हाफ कप दही। दही थोड़ी सी खट्टी लीजिएगा, कढ़ी अच्छी बनती है। खट्टी कढ़ी की जो दही होती है ना, वो बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से बेसन और दही को फेंट लिया है। उसके बाद पानी डाला है। आप बेसन और दही को थोड़े से पानी में फेंट लीजिए ताकि लम्स ना बने। उसके बाद आप पानी डाल दीजिए। तो यहाँ पे बड़ी गिलास से मैंने दो गिलास पानी का यूज़ किया है। अब हम बैटर को एक साइड में कर देंगे घोल को। और यहाँ पे देखिए जो हमारे सोया चंक्स हमने भिगा के रखे थे ना, तो ये बड़ी बहुत अच्छे से फूल चुकी है। थोड़ा थोड़ा सा इसे हाथों में लेंगे, दो या तीन या चार। उसके बाद इस तरीके से अच्छे से निचोड़ेंगे। जितना हम निचोड़ पाएंगे उतना निचोड़ लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल एक्स्ट्रा पानी वगैरह ना हो। तो इस तरीके से निचोड़ के एक साइड में रख लेंगे। अब गैस की तरफ चलते हैं, रखते हैं कढ़ाई और डाल देते हैं सरसों का तेल। उसके बाद थोड़ा सा जीरा डालेंगे और मैंने चार पांच मेथी के दाने डाले हैं, ज़रूर डालिएगा, बहुत स्वाद अच्छा आता है। और हमने थोड़ा सा हींग भी डाल दिया है। और जैसे ही हमारा तड़का चटकने लगा है तो अब हम डाल देंगे चार पांच करी पत्ते। उसके बाद एक बारीक कटी हुई प्याज मीडियम साइज़ की और यहाँ पे तीन चार हरी मिर्चें मैंने इस तरीके से लंबे स्लाइस में कट की है। आप चाहें तो हरी मिर्चें कम या थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसा तीखा आप पसंद करते हैं उस हिसाब से ले लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से चलाते हुए हम प्याज और हरी मिर्चों को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा जैसे ही कलर चेंज होने लगा है तो हम डाल देते हैं अदरक और लहसुन कुटा हुआ। मैं यहाँ पे पेस्ट का यूज़ नहीं कर रही हूँ। जब भी कोई Recipe बनाती हूँ तो तुरंत कूट के ही अदरक और लहसुन लेती हूँ, स्वाद बहुत अच्छा आता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अदरक और लहसुन को हल्का सा भुनने के बाद जैसे कि थोड़ा सा उसका कच्चापन चला जाए, हम डाल देंगे ये सोया बड़ी। तो ये soyabean की बड़ी डाल के भी आपको अच्छे से भुनना है ताकि ये अच्छे से भुन जाने से इसमें बिल्कुल कच्चापन या फिर पानी का टेस्ट नहीं आता है। तो ये देखिए इसका कलर भी हल्का हल्का सा चेंज होने लगा है। मैंने बहुत अच्छे से इसे चलाते हुए भुन लिया है। उसके बाद डालेंगे थोड़े से मसाले। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है, लगभग हाफ टी स्पून।
उसके बाद हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से चलाते हुए हम अच्छे से इसे भून लेते हैं। मसाले भी एक मिनट के लिए हम लो फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाले भी अच्छे से पक जाएँ। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से भून लिया है। अब हमने जो बेसन और दही का घोल बना के तैयार किया था उसे डाल दिया है। तो ये देखिए, इसे डालने के बाद आपको कहाँ से लग रहा है कि ये kadhi pakauda नहीं है। तो इसी तरीके की लाजवाब कढ़ी बनती है और इस तरीके से देखिए बराबर चलाते रहिएगा, गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। और अब देखिए कढ़ी का जो कलर है वो बहुत प्यारा आया है और अच्छे से कढ़ी गाढ़ी भी हो गई है। ये देखिए, तो इस तरीके से soyabean की kadhi बनाएंगे ना तो खाने में बहुत ही लाजवाब लगेगी और जिसे soyabean पसंद है उसे तो बहुत ही टेस्टी लगने वाली है ये कढ़ी। अब हमारी कढ़ी बनके तैयार है तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। तो गर्मा गर्म आप इसे चावल से खाइए, रोटी से खाइए या फिर जिस चीज़ से खाना चाहते हैं पराठे से खाइए, बहुत ही लाजवाब लगती है। इसके ऊपर से मैंने लगा लिया है तड़का और तड़के में मैंने तेल गरम करके थोड़ा सा हींग डाला था और थोड़ा सा राई। उसके बाद मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाली सी गैस की फ्लेम को बंद करके और उसके बाद तड़का लगा लिया था इसमें। और अब डाल देंगे हरा धनिया। मेरी ये Recipe कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई Recipe के साथ। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।